Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास टेंथ के footprint without feet book से footprint without feet story पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो स्टोरी है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, क्योंकि ये स्टोरी एक साइंटिस्ट के बारे में है जिसका नाम ग्रिफिन है। ये कुछ ऐसा उपाय देख रहा होता है जिससे कि वो व्यक्ति को अदृश्य बना सकता हो। वो कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट करता है जिसमें उसे सफलता मिलती है और और उस फॉर्मूले के माध्यम से वो स्वयं इनविजिबल हो जाता है। लेकिन इनविजिबल का मतलब ये नहीं कि उसे कोई टच नहीं कर सकता, वो फिजिकली फील किया जा सकता है। मतलब वो टोटली ट्रांसपेरेंट ह्यूमन बॉडी को कर सकता था। ग्रिफिन ने क्या किया कि जो ड्रग उसने बनाया था, उस ड्रग को खुद ही पी के इनविजिबल हो गया। और एक्सीडेंटली वो कीचड़ में चला गया और इसके वजह से वो पहली बार दो ठे यंग मैन के द्वारा देखा गया जिन्होंने उसके फुटप्रिंट को फॉलो किए और तब तक फॉलो किए जब तक वो धीरे धीरे फेंट होना स्टार्ट ना कर दिया। वो रोड पे चल रहा था और उसे ठंडी लग रही थी और इसके वजह से वो एक शॉपिंग सेंटर में चला गया जहाँ पे उसे थोड़ी गर्मी का अनुभूति हो सकता था। अब वो उस ठंडी में आखिर में रोड पे क्यों चल रहा था? क्या हुआ कि वो पहले तो ये जो ग्रिफिन था ये बहुत लॉलेस पर्सन था, क्योंकि जिस घर में ये रहता था उसमें के जो हाउस के ऑन उस हाउस के जो ऑनर थे, उस हाउस के जो ओनर थे, वो उससे बोलते थे कि टाइमली आया जाया करो, लेकिन ये टाइमली आया नहीं जाता, नहीं आता ही था ना जाता ही था। इसके वजह से वो इसको डांट लगाए और डांट लगाने की वजह से इसे डांट लगाए और डांट सुनने की वजह से इसको गुस्सा आ गया और गुस्सा होने की वजह से वो उनके घर में आग लगा दिया और होमलेस वंडरर बन गया और इसके वजह से वो सड़कों पे घूम रहा था। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब वो उस ड्रग को अपने अंदर लेता था तो वो इनविजिबल हो जाता था और उसको अगर इनविजिबल दिखना है तो उसको अपना कपड़ा उतारना पड़ता था। और चूँकि ठंड का मौसम था और उस ठंड में वो बिना कपड़ों के लंदन के सड़कों पे ये चला करता था। उसी समय जब उसे ठंडा लगने लगा तो वो एक शॉपिंग मॉल में थोड़ा सा आराम पाने के लिए घुस गया। जब वो घुसा उसके बाद वो स्टोर बंद हो गया और वहाँ पे उसको कुछ कंफर्टेबल गारमेंट्स मिले और कुछ खाने के लिए आइटम्स मिले। वहाँ पे जो गारमेंट्स रखे हुए थे उसको वो अनपैक किया, उसे पहना और उसके बाद वो किचन में गया। वहाँ पे कुछ कोल्ड मीट्स और सम स्नैक्स उसने लिया और कुछ स्नैक्स वहाँ पे लिया और डिसाइड किया कि वहाँ पे जो कंबल रखे हुए हैं स्टोर के अंदर उस कंबल पे आराम करेगा। क्या होता है कि अगले सुबह जब उसकी नींद खुलती है, अगले सुबह नींद खुलने से पहले पता चलता है कि जो वहाँ पे काम करने वाले लोग हैं उस स्टोर के अंदर वो आ जाते हैं और इसको देख लेते हैं और देखने के बाद इसको दौड़ा लेते हैं। ये कपड़ा पहना रहता है तो इसलिए विजिबल रहता है और जब ये दौड़ने लगता है पीछे पीछे उसको दौड़ा लेते हैं, वहाँ के जो सिक्योरिटी होते हैं तो इसे अपना कपड़ा निकालना पड़ जाता है और जब ये पूरा कपड़ा निकाल देता है तो फिर से वो इनविजिबल हो जाता है। चिलचिलाती ठंड में लंदन के सड़कों पे वो बिना कपड़ों के घूम रहा होता है। तब वो फिर उसके दिमाग में खुरपात आता है कि चलो जो थिएटर कंपनी है वहाँ से शायद हमें कपड़ा मिल सकता है और वहाँ पे उसको कुछ ऐसा आइटम मिल जाएगा जिससे कि वो अपने चेहरे को भी कवर कर लेगा। वो वहाँ पे जाता है थिएटर कंपनी में और वहाँ पे भी कुछ असहज चीजें करता है, जैसे वो वहाँ से कपड़ा लेता है, पहनता है, कोट पहनता है, हैट पहनता है, अपने फेस को कवर करता है, चश्मा लगाता है, बोगस नोज लगाता है और उसके बाद जो शॉपकीपर वहाँ पे रहता है काउंटर पे, उसको मार के उससे उसका पैसा वो चुरा लेता है। और फिर उसको ये रियलाइज होता है कि जिस जगह पे वो रह रहा है वो बहुत बिजी प्लेस है और वहाँ पे वो सरवाइव नहीं कर सकता, इसलिए वो सोचता है कि चलो अब हम ईपिंग विलेज जाके रहेंगे। ये ईपिंग विलेज में जाता है और वहाँ पे दो ठे रूम एक होटल में बुक करता है। उसको देख के गांव वालों के मन में एक विचार आता है कि एक अलग तरीके का अपीयरेंस वाला व्यक्ति हमारे गांव के होटल में रहने आया और वो भी इतनी कड़ाके की ठंड में, आखिर में बात क्या है। जब तक उसके पास पैसा था वो बहुत आनंद से अपना जीवन व्यतीत कर रहा था। पैसा खत्म होने के बाद वो चोरी करना फिर से शुरू कर दिया। पहले वो क्लर्जी मैन के यहाँ गया और वहां पे चोरी किया। सब कंफ्यूज थे कि आखिर में क्लर्जी मैन का पैसा कौन चुराया, तो सबको इसी पे शक जाता है क्योंकि ये वहां पे अजनबी होता है और अजनबियों को हमेशा लोग शक के निगाहों से देखा करते हैं। यही नहीं, उस घर के जो ओनर थे और उसकी जो वाइफ थी उन लोगों को इसने हिट किया जब वे लोग चेक करने गए कि क्या वो अपने रूम में है या नहीं है। क्योंकि जब वो लोग देखे कि वो अपने रूम में नहीं है तो वो एंट्री लेने का प्रयास किए और उसके बाद कुर्सी चलने लगा, हैट चलने लगा, स्वयं हवा में उड़ने लगा। तो उन लोग के मन में ये विचार आ जाता है कि उन लोग के उस इन में किसी प्रकार का भूतिया साया है और इसके पीछे उस अनयूजुअल गेस्ट जो कि ग्रिफिन रहता है वही रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा उस घर के ओनर और उसकी बीवी का मानना रहता है। और उसी समय क्या होता है कि उस टाउन के जो कांस्टेबल होते हैं उन लोगों से ये हाउस के ओनर रिक्वेस्ट करते हैं कि आके देखिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी गड़बड़ी चल रही है। वो आता है, देखता है, उसे कुछ दिखाई देता ही नहीं है। इसलिए नहीं दिखाई देता है क्योंकि ग्रिफिन अदृश्य हो गया रहता है, ही वॉज इनविजिबल। लेकिन फाइनली कांस्टेबल को एक चीज दिखाई देता है, एक व्यक्ति जो चल रहा होता है लेकिन उसका सर नहीं होता है। अब यहाँ पे जो कांस्टेबल रहता है वो परेशान है और डिसाइड ही नहीं कर पा रहा है कि कैसे एक हेडलेस मैन की आइडेंटिटी मांगी जा सकती है या फिर कैसे एक हेडलेस मैन को पहचाना जा सकता है कि आखिर में कौन है ये व्यक्ति। कांस्टेबल उसका हाथ तो पकड़ता है लेकिन उस समय ग्रिफिन हाथ छुड़ा के भागने लगता है। कांस्टेबल उसे दौड़ाता है और उसके बाद ग्रिफिन फिर से अपना कपड़ा निकाल के फेंक देता है और फिर से वो इनविजिबल हो जाता है और फाइनली यहाँ पे भी वो पुलिस के द्वारा पकड़ा नहीं जाता है। और यहाँ पे आपका ये कहानी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.